गणपति बाप्पा को विराजने में कुछ ही दिन शेष रह गए हैं। इसके चलते मुख्य बाजारों के साथ साथ शहर में विविध स्थानों पर गणेश प्रतिमाओं के साथ साज सजावट की दुकानें भी सज चुकी है। वहीं उनके लिए कार्डबोर्ड और प्लाई से आकर्षक सिंहासन और मंदिर की दुकानों में भी ग्राहकों को आकर्षित कर रही है। सरकार के थर्माकोल बंदी के बाद से जहां सजावट के लिए थर्माकोल का उपयोग बंद हो गया है, वहीं इसकी जगह अब प्लाई और कार्डबोर्ड से आकर्षक मंदिर और सिंहासन निर्माण हो रहा है। थर्माकोल से भी अधिक इस एमडीएफ प्लाई व कार्डबोर्ड से बने मंदिर और सिंहासन की फिनिशिंग और कलाकारी देखते ही बनती है। मार्केट में एमडीएफ प्लाई के अलावा कार्डबोर्ड के मंदिर और सिंहासन बनकर तैयार है, लेकिन वाटर कलर अन्य सजावट चीजों के साथ साथ प्लाई व कार्डबोर्ड की कीमतें बढ़ने से सिंहासन मंदिर और अन्य डेकोरेटिव वस्तुएं महंगी हो गई है। हर बार इसका निर्माण कार्य तीन माह पहले से ही शुरू हो जाता है, लेकिन इस बार कोरोना के कारण इसकी शुरुआत विलंब से हुई। इन मंदिरों व सिंहासन की कीमत 650 से शुरू होकर 18,000 से अधिक है। दो वर्षों तक इनकी कीमत बत्तीस हजार तक जाती थी, लेकिन इस बार लोगों की आर्थिक स्थिति को देखते हुए इनकी रेंज को कम रखा गया है।
प्रतिसाद थोड़ा इस साल कोरोना के वजह से थोड़ा सा मीडियम कम है, मगर बिजनेस रोलिंग पे आ रहा है। अभी धीरे धीरे लोग बाहर निकल रहे हैं। लोगों की दो साल की जो इच्छा है वो अपने घर में प्रोग्राम नहीं मना सके थे, इस साल वो बाहर निकले हुए हैं और कोरोना का डर कम होने की वजह से थोड़ा प्रसिद्ध अच्छा है। अभी दस और आठ दिन बाकी है गणेश जी के लिए, उसके बाद देखेंगे दस दिन क्या होता है। थोड़ी बारिश कम हो जाए, बारिश की वजह से थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है। अभी आर्टिफिशियल फ्लावर के लिए हम अप्रोच कर रहे हैं और आर्टिफिशियल में बहुत सारी वैरायटी है और काफ़ी लोग अच्छे पसंद कर रहे हैं। वो वैरायटी में कुछ जरबेरा फ्लावर और बाकी और भी फ्लावर है, उसको लोग बहुत पसंद कर रहे हैं।
पहले लोगों द्वारा घर में सादा सिंपल डेकोरेशन किया जाता था, लेकिन अब रंग बिरंगे रंगों और कलाकारी से तैयार होने वाले मंदिर और सिंहासन में भस्मा कलर्स के साथ लाइटिंग भी लगाकर दी जाती है। वहीं यह मंदिर और सिंहासन फोल्डिंग वाले रहते हैं। यह वजन में काफी हल्के होते हैं। इस समय विविध कलर्स और सजावटी चीजों के साथ साथ छोटी-छोटी लाइटिंग लगाकर इसे काफी अधिक आकर्षक बनाया जाता है, जिसकी मांग भी ग्राहकों द्वारा की जा रही है। कैमरा पर्सन माइकल के साथ क्षितिजा देशमुख, BCN news, Nagpur.